दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि mukhyamantri udyami yojana के लिए online आवेदन किस प्रकार से घर बैठे कर पाएंगे फुल प्रोसेस के साथ। तो चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं आज के इस वीडियो में कि किस प्रकार से हम online apply कर पाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। और साथ ही दोस्तों, अभी तक आपने हमारे इस यूट्यूब चैनल online suvidha को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिख रहे लाल कलर के बटन को दबाकर हमारे इस यूट्यूब चैनल online suvidha को सब्सक्राइब कर लें, ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो डालूँ तो सबसे पहले आप देख पाएँ। तो सबसे पहले दोस्तों आपको कोई एक ब्राउज़र ओपन कर लेना है और यहाँ पे ब्राउज़र के सर्च बार में आपको टाइप कर देना है udyami dot Bihar dot G O V dot in और एंटर लगा देंगे। इसके बाद दोस्तों उद्यमी योजना का हमारा ऑफिशियल वेबसाइट ओपन हो जाएगा। अब दोस्तों ये जो लिंक है ये हमने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, वहां से क्लिक करके आप नॉर्मली इस साइट पे आ जाएंगे। अब दोस्तों इस साइट पे आने के बाद यहाँ पे आपको कुछ इंस्ट्रक्शन दिया गया है, प्रमुख बिंदु, इसे आपने पढ़ लेनी है, बिल्कुल सावधानी से इसे पढ़ेंगे। और इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप देख पा रहे हैं ऊपर वाला डैशबोर्ड में पंजीकरण का एक ऑप्शन है, इस पे आपने क्लिक कर देना है। चूँकि दोस्तों उद्यमी योजना के लिए अगर हमें अप्लाई करनी है तो सबसे पहले हमें इस साइट पे खुद का पंजीकरण करना पड़ेगा। तो चलिए मैं पंजीकरण पे क्लिक कर देता हूँ। अब दोस्तों कुछ इस प्रकार का इंटरफेस खुलेगा। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं बोला जा रहा है आप अपना प्रथम नाम डालें, तो यहाँ पे दोस्तों मैं अपना प्रथम नाम टाइप करूँगा। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे मध्य नाम पूछा जा रहा है, तो चलिए मैं अपना मध्य नाम भी डाल देता हूँ। अब यहाँ पे हमें लास्ट नाम टाइप कर देना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे एक ईमेल आईडी बोला गया है, तो यहाँ पे ईमेल आईडी में आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे स्टार लगा हुआ है, यानी कि ये हमें डालना अनिवार्य है। तो चलिए मैं अपना कोई एक ईमेल आईडी यहाँ पे टाइप कर देता हूँ। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप देख पा रहे हैं बोला जा रहा है लिंक चूज करने को, तो चलिए मैं अपना लिंक चूज कर लेता हूँ यहाँ से। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे एक मोबाइल नंबर टाइप कर देंगे कोई भी। अब दोस्तों यहाँ से बोला जा रहा है आप अपना आधार नंबर डालें, तो चलिए मैं इसमें आधार नंबर टाइप कर देता हूँ। अब दोस्तों यहाँ पे आप देख पा रहे हैं बोला जा रहा है आवेदन का प्रकार चूज करें, तो दोस्तों यहाँ पे चयन करें पे हमें क्लिक करना है। और यहाँ पे आप देख पा रहे हैं पहला जो हमें ऑप्शन दिया गया है ये है अनुसूचित जाति या फिर अनुसूचित जनजाति, यानी कि SC ST के लिए है। यदि दोस्तों अगर आप SC ST से बिलोंग करते हैं तो नॉर्मली आप इसे चूज कर लें, अन्यथा अगर आप EBC से बिलोंग करते हैं तो अति पिछड़ा वर्ग पे क्लिक कर दें। इसके अलावा दोस्तों अगर आप महिला के थ्रू करवाना चाहते हैं तो यहाँ पे महिला उद्यमी पे क्लिक करें। और दोस्तों यहाँ पे जैसे मैं खुद का करना चाहता हूँ तो यहाँ पे दिख रहा है युवा उद्यमी, इस पे आपने क्लिक कर देना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप देख पा रहे हैं एक ऑप्शन दिया गया है OTP प्राप्त करें, इस पे क्लिक करके हम OTP प्राप्त करेंगे। तो चलिए मैं इस पे क्लिक कर देता हूँ। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप देख पा रहे हैं एक डायलॉग बॉक्स खुल के आया है। यहाँ पे हमें कुछ इंस्ट्रक्शन दिया गया है, बोला जा रहा है आपने आवेदक का प्रकार युवा चयन किया है, फॉर्म जमा करने के लिए ओके दबाएं। तो नॉर्मली हम यहाँ पे ओके कर देंगे। अब दोस्तों आप देख पा रहे हैं हमारा ओटीपी भेजा जा रहा है। तो दोस्तों हमारा ओटीपी आ चुका है। चलिए मैं यहाँ पे ओटीपी डाल देता हूँ। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे सत्यापित करे वाले बटन पे हमने क्लिक कर देनी है। अब दोस्तों हमें लॉगिन वाले डैशबोर्ड पे रिडायरेक्ट कर दिया है। यहाँ पे देखिए आप बोला जा रहा है आधार नंबर डालें, तो यहाँ पे दोस्तों आपको अपना आधार नंबर टाइप कर देना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे बोला जा रहा है आप अपना पासवर्ड डालें, यानी कि दोस्तों यहाँ पे हमें वो पासवर्ड डालनी है जो हमें मैसेज में भेजा गया है। तो दोस्तों आप अपना फ़ोन चेक कर लें, वहाँ पे एक मैसेज दिया गया होगा, उसमें आपका उद्यमी योजना का पासवर्ड दिया गया है। तो चलिए मैं यहाँ पे अपना आधार नंबर टाइप करता हूँ। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपका पासवर्ड वाले सेक्शन में जो पासवर्ड हमें भेजा गया है वो पासवर्ड हम यहाँ पे टाइप करेंगे और फिर हम लॉगिन करे वाले सेक्शन पे क्लिक करेंगे। तो दोस्तों आप देख पा रहे होंगे हमारा डैशबोर्ड ओपन हो गया है फॉर्म फिलअप करने के लिए। और यहाँ पे आप देख पा रहे हैं राइट साइड में हमें एक पंजीकरण संख्या दिया गया है, इसे हमने सबसे पहले कॉपी करके रख लेनी है। तो चलिए मैं इसे कॉपी करके अपना नोटपैड में सेव कर लेता हूँ। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे आप लेफ्ट साइड में देख पा रहे होंगे यहाँ पे हमें आठ डैशबोर्ड दिया गया है। ये आठ ऑप्शन को हमें बिल्कुल बारीकी से भरना पड़ेगा। पहले व्यक्तिगत जानकारी भरेंगे, फिर शिक्षा से रिलेटेड जो भी जानकारी है वो हमें यहाँ पे डालनी है। इसी प्रकार से दोस्तों हमें सारे डैशबोर्ड को भरनी है। तो सबसे पहले हमें व्यक्तिगत जानकारी में चलनी है। यहाँ पे दोस्तों ऑलरेडी क्लिक है। अब यहाँ पे आप स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं आवेदनकर्ता का नाम, यानी कि दोस्तों जब हम रजिस्ट्रेशन कर रहे थे उसी समय हमने यहाँ पे नाम डाला था, तो ऑलरेडी ये फिलअप है, इस पर हमने कुछ नहीं करनी। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप देख पा रहे हैं हमारा जो जन्म तिथि है ये हमारा ब्लैंक शो कर रहा है, यानी कि डी डी एम एम और वाई वाई के फॉर्मेट में यहाँ पे डालना है। तो चलिए मैं यहाँ पे अपना जन्म तिथि डाल देता हूँ, या फिर यहाँ पे आप राइट साइड में देख रहे हैं एक कैलेंडर का ऑप्शन है, इस पे आपने क्लिक करनी है और यहाँ से आप अपना डेट ऑफ बर्थ चूज कर लें। तो दोस्तों यहाँ पे हम अपना डेट ऑफ बर्थ चूज कर लिए हैं। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप देख पा रहे हैं बोला जा रहा है पिता या माता या फिर पति या फिर अभिभावक का नाम यहाँ पे दर्ज करें। तो चलिए मैं अपना पिता का यहाँ पे नाम दर्ज कर देता हूँ। इसके बाद दोस्तों बोला जा रहा है वैवाहिक का स्थिति डालें, यानी कि आप विवाहित हैं या फिर अविवाहित। तो दोस्तों यहाँ पे आप अपने अकॉर्डिंग चूज कर लें। अब दोस्तों इसे हमने स्क्रॉल करनी है और यहाँ पे आप देख पा रहे हैं बोला जा रहा है आवेदनकर्ता का पता डालें। तो यहाँ पे दोस्तों आपको अपना पता डाल देना है, जो भी आपका एड्रेस है। तो चलिए मैं यहाँ पे अपना एड्रेस डाल देता हूँ। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे बोला जा रहा है आप अपना थाना डालें, तो यहाँ पे हम अपना थाना डालेंगे, जो भी हमारा पुलिस स्टेशन है। इसके बाद दोस्तों यहाँ से आप अपना ज़िला चूज कर लें, जो भी आपका ज़िला है वो ज़िला आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेनी है। इसके बाद दोस्तों आपके एरिया का जो भी पिन कोड है वो पिन कोड आपको यहाँ पे डाल देनी है। तो चलिए मैं अपना पिन कोड डाल देता हूँ। इसके बाद दोस्तों इसे हमने स्क्रॉल कर लेनी है और यहाँ पे आपको कुछ भी नहीं डालना, यहाँ पे ऑलरेडी डाला हुआ है। इसके बाद हम नीचे की तरफ आएंगे इसके बाद हम नीचे की तरफ आएंगे तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं बोला जा रहा है जाति का प्रकार चूज करें। तो यहाँ पे क्लिक करके आप अपना जाति चूज कर लें। चूँकि दोस्तों हम ओबीसी से बिलोंग करते हैं तो हम यहाँ पे ओबीसी सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद दोस्तों आपका कौन सा वर्ग आता है वो वर्ग आपको यहाँ पे कास्ट का चूज कर लेना है। तो दोस्तों हम कुशवाहा कोयरी हैं तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, कुशवाहा कोयरी पे क्लिक करेंगे। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप देख पा रहे हैं बोला जा रहा है उच्चतम शैक्षणिक योग्यता डालें, यानी कि दोस्तों आपका जो योग्यता है यानी कि आपका जो क्वालिफिकेशन है वो कहाँ तक है, तो वो आपने यहाँ पे चयन करे पे क्लिक करके आपको सेलेक्ट कर लेनी है। तो दोस्तों हम इंटरमीडिएट हैं तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं एक इंटरमीडिएट का ऑप्शन दिया गया है, इस पर हमने क्लिक कर देनी है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप देख पा रहे हैं एक सेव का ऑप्शन दिया गया है, इस पर हमने क्लिक करके ये डेटा को सेव कर लेनी है। इसके बाद दोस्तों हमें अगला टैब में रिडायरेक्ट कर देगा जो कि हमारा शिक्षा वाला टैब है। इसमें हमें शिक्षा से रिलेटेड जानकारी दर्ज करनी होगी। तो दोस्तों इसे हमने हल्का स्क्रॉल कर लेनी है और यहाँ पे आप देख पा रहे हैं बोला जा रहा है शैक्षणिक विवरण जोड़े, तो इस पर हमने क्लिक करना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको अपना वर्ग डाल देना है कि आप कौन से क्लास का यहाँ पे डिटेल्स भरने वाले हैं। तो चलिए हम ट्वेल्थ का भरेंगे, तो हम क्या करेंगे यहाँ पे नॉर्मली इंटर टाइप करेंगे। इसके बाद दोस्तों बोला जा रहा है आप कौन से बोर्ड से किए थे, वो बोर्ड आपको यहाँ पे डाल देना है। तो चूंकि दोस्तों हमने बिहार बोर्ड से किया था तो यहाँ पे B S E B board Patna type कर देंगे हम। तो चलिए मैं टाइप कर देता हूँ B S E B Patna. इसके बाद दोस्तों बोला जा रहा है बोर्ड संस्था का रोल नंबर यहाँ पे डाले, तो चलिए मैं यहाँ पे अपना रोल नंबर टाइप कर देता हूँ। जो भी हमारा इंटर में रोल नंबर था वो रोल नंबर हम यहाँ पे टाइप कर देंगे मार्कशीट के अकॉर्डिंग। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप देख पा रहे हैं बोला जा रहा है पास करने का साल डालें यहाँ पे। तो दोस्तों हमने 2016 में इंटरमीडिएट किया था तो यहाँ पे हम 2016 टाइप कर देंगे। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे बोला जा रहा है आप अपना विषय डालें। तो दोस्तों हमने चूंकि साइंस से इंटर किया था तो यहाँ पे हम नॉर्मली साइंस टाइप कर देंगे। इसके बाद दोस्तों नीचे दिख रहा है जोड़े, इस पे आपने क्लिक कर देना है तो यहाँ पे जुड़ जाएगा हमारा जो भी एजुकेशनल है उससे रिलेटेड जानकारी। और अगर दोस्तों आप इसे हटाना चाहें या फिर इसमें कोई गलती सा हो गया है तो क्या करें, यहाँ पे हटाए पे क्लिक करके इसे आपने हटा लेनी है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप देख पा रहे हैं बोला जा रहा है दक्षता प्रशिक्षण कोर्स जोड़े। दोस्तों ये दक्षता प्रशिक्षण कोर्स का मतलब है कि अगर आप यानी कि अगर आपके पास कोई ट्रेनिंग सर्टिफिकेट है तो आप नॉर्मली यहाँ पे क्लिक करके उससे रिलेटेड एक्सपीरियंस यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों नीचे की तरफ आएंगे तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं परिवार विवरण पृष्ठ पर जाएं। तो दोस्तों इस पर हम क्लिक करके यहाँ परिवार वाले विवरण पे आ जाएंगे। यहाँ पे दोस्तों आप देख पा रहे हैं बोला जा रहा है आवेदक का व्यवसाय। तो दोस्तों यहाँ पे आवेदक का व्यवसाय में हम यहाँ पे क्लिक करके जो भी एप्लीकेंट है वो मजदूरी करता है या फिर स्वरोजगार है या फिर कृषि है या फिर बेरोजगार है या फिर अन्य है, तो दोस्तों यहाँ पे आपने क्लिक करके कोई भी एक ऑप्शन सेलेक्ट कर लेनी है जो भी आपके अकॉर्डिंग है। तो दोस्तों हम स्वरोजगार हैं यानी कि सेल्फ एम्प्लॉयड है, तो हम क्या करेंगे स्वरोजगार पे क्लिक करेंगे। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे बोला जा रहा है आवेदक का व्यवसाय से मासिक आय कितना है रुपयों में डालें। तो दोस्तों यहाँ पे महीने का कितना इनकम होता है सेल्फ एम्प्लॉय से वो आपको यहाँ पे डाल देनी है। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे हम अपना मासिक आय डाल देते हैं।
इसके बाद दोस्तों यहाँ पे बोला जा रहा है आवेदक का व्यवसाय का विवरण डालें, यानी कि दोस्तों आप जो भी व्यवसाय करते हैं वो व्यवसाय का नाम यहाँ पे टाइप कर देना है। क्योंकि दोस्तों हम ऑनलाइन से रिलेटेड काम करते हैं तो चलिए हम यहाँ पे ऑनलाइन रिलेटेड वर्क। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप देख पा रहे हैं बोला जा रहा है मुख्य पारिवारिक व्यवसाय, यानी कि दोस्तों आपके पारिवारिक में और कौन-कौन सा व्यवसाय है वो व्यवसाय यहाँ पे चयन करके आपने क्लिक कर लेनी है। इसके बाद दोस्तों स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं पारिवारिक की कुल वार्षिक आय, यानी कि दोस्तों एक वर्षों में कितना आय है वो रुपया में यहाँ पे आपको टाइप कर देना है। तो चलिए मैं यहाँ पे टाइप कर देता हूँ वार्षिक आय। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे आप देख पा रहे हैं बोला जा रहा है क्या परिवार का कोई सदस्य सरकारी नौकरी में है। यहाँ पे दोस्तों अगर आपके परिवार से कोई सदस्य सरकारी जॉब में है तो यहाँ पे हाँ करें, अन्यथा यहाँ पे नहीं पे टिक करें। और इसके बाद दोस्तों सेव पे हम नॉर्मली क्लिक कर देंगे तो दोस्तों हमें नेक्स्ट स्टेप में ले जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पे आप देख पा रहे हैं बोला जा रहा है संगठन का विवरण डालें, यानी कि दोस्तों यहाँ पे संस्था का विवरण। और साथ ही दोस्तों यहाँ पे कुछ इंस्ट्रक्शन दिया गया है, बोला जा रहा है क्या आपने प्रोप्राइटरशिप लिया है या फिर पार्टनरशिप फॉर्म भर रहे हैं या फिर एलएलपी अथवा प्राइवेट लिमिटेड कंपनी का गठन किया है। अगर हाँ तो दोस्तों यहाँ पे हाँ करना है, अन्यथा नहीं पे टिक करेंगे। और साथ ही दोस्तों यहाँ पे नीचे में आप देख पा रहे हैं बोला जा रहा है यदि कंपनी पंजीकृत नहीं है तो आपका फॉर्म खारिज कर दिया जाएगा। तो दोस्तों आप अगर यहाँ पे हाँ करेंगे तो यहाँ पे जो भी आप कंपनी का नाम लिखेंगे वो आपका रजिस्टर होना चाहिए, नहीं तो आपका फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा। तो चलिए हम दोस्तों यहाँ पे सेव पे क्लिक कर देते हैं। इसके बाद दोस्तों बोला जा रहा है परियोजना का विवरण डालें, यानी कि प्रोजेक्ट से संबंधित जानकारी। और साथ ही दोस्तों यहाँ पे आप देख पा रहे हैं एक लिंक दिया गया है, बोला गया है प्रोजेक्ट की सूची डाउनलोड करें। तो दोस्तों इस पे आपने क्लिक करके आपको इसका लिस्ट डाउनलोड कर लेना है और बिल्कुल सावधानी से इसे पढ़ लेना है कि आप इसमें से कौन से उत्पादक का काम करने वाले हैं, यानी कि कौन से प्रोजेक्ट पे आप काम करने वाले हैं, वो सारे प्रोजेक्ट का नाम यहाँ इस लिस्ट में दिया गया है। यहाँ पे बिल्कुल बारीकी से आप पढ़ लें। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप देख पा रहे हैं नीचे दिया गया है प्रोजेक्ट का नाम, इस पे क्लिक करके आपने जो लिस्ट में यहाँ पे जो भी प्रोजेक्ट दिया गया है वो सारे प्रोजेक्ट का नाम यहाँ पे इस लिस्ट में है, तो यहाँ पे आप क्लिक करके वो चूज कर लें। और दोस्तों अगर यहाँ पे आपके प्रोजेक्ट से रिलेटेड कोई भी नाम यहाँ पे अगर है तो इसमें से चूज करें, अन्यथा यहाँ पे आप देख पा रहे हैं सबसे नीचे दिया गया है एक अन्य यानी कि अदर का ऑप्शन, इस पे आपने क्लिक करना है। और यहाँ पे बोला गया है कृपया अपने प्रोजेक्ट का नाम दर्ज करें। तो दोस्तों इस लिस्ट में जो भी आपका प्रोजेक्ट था वो प्रोजेक्ट इस लिस्ट में नहीं दिया गया था, तो यहाँ पे आप नॉर्मली टाइप कर दें कि आप क्या करने वाले हैं, यानी कि आपका कौन सा प्रोजेक्ट है। तो दोस्तों हम ऑनलाइन से रिलेटेड काम करते हैं तो हम यहाँ पे normally online related work type करेंगे।
इसके बाद दोस्तों इसे हमने स्क्रॉल कर लेनी है और यहाँ पे आप देख पा रहे हैं बोला गया है क्या आपने इस प्रोजेक्ट से संबंधित कोई कौशल प्रशिक्षण लिया है, यानी कि दोस्तों आपका कोई एक्सपीरियंस है इस प्रोजेक्ट से। अगर हाँ तो दोस्तों यहाँ पे हाँ करें, अन्यथा नहीं पे क्लिक कर दें। क्योंकि दोस्तों हमने कंप्यूटर कोर्स किया था तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे हाँ करेंगे और इसके बाद यहाँ पे दक्षता प्रशिक्षण कोर्स जोड़े वाले बटन पे आपने क्लिक कर देनी है। अब दोस्तों यहाँ पे बोला जा रहा है प्रशिक्षण संस्था का नाम टाइप करें, तो यहाँ पे हम नॉर्मली जैसे हमने कंप्यूटर का क्लास बिजार टेक से किया था तो यहाँ पे नॉर्मली हम बिजार टेक टाइप करेंगे। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे बोला जा रहा है आपने ये कोर्स किस वर्ष में किया था, तो वो आपने यहाँ पे कैलेंडर पे क्लिक करके आपको वो डेट सेलेक्ट कर लेनी है। इसके बाद दोस्तों यहाँ से ट्रेड पूछा जा रहा है, तो चूंकि दोस्तों हमने ADCA किया था तो यहाँ पे नॉर्मली ADCA type कर देंगे। इसके बाद दोस्तों बोला जा रहा है आप कितने अवधि तक किए थे, तो यहाँ पे दोस्तों चूंकि दोस्तों ये कोर्स 12 महीने का था तो यहाँ पे क्या करेंगे, आप देख पा रहे हैं माह में बोला जा रहा है डालने को, तो यहाँ पे नॉर्मली हम 12 टाइप कर देंगे। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे दिख रहा है जोड़े का ऑप्शन, इस पे हमने क्लिक कर देनी है। तो दोस्तों हमें फिर से अगला पेज पे रिडायरेक्ट कर देगा। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप देख पा रहे हैं बोला जा रहा है क्या जमीन या फिर शेड का पहचान हो गया, यानी कि दोस्तों जो भी जमीन पे आप ये प्रोजेक्ट खड़ा करने वाले हैं क्या उस जमीन का छानबीन कंप्लीट हो चुका है आपका। अगर हाँ तो दोस्तों यहाँ पे हाँ पे क्लिक करेंगे और इसके बाद दोस्तों इस ज़मीन से रिलेटेड कुछ जानकारी पूछा जाएगा। बोला जा रहा है भूमि का क्षेत्रफल वर्ग मीटर में डालें, तो दोस्तों यहाँ पे हम वर्ग मीटर में उसका क्षेत्र डाल देंगे। इसके बाद दोस्तों इस ज़मीन का पता पूछा जा रहा है, तो यहाँ पे आपको इस ज़मीन का पता डाल देना है। इसके बाद दोस्तों नीचे की तरफ आएंगे तो यहाँ पे बोला जा रहा है भूमि का प्रकार चूज करें, यानी कि दोस्तों क्या यह स्वामित्व है या फिर किराए पर है। तो दोस्तों अगर ये ज़मीन आपका खुद का है तो इस पर क्लिक करें, अन्यथा आपका ज़मीन किराए पर है तो इस पर आपने क्लिक करना है। अगर दोस्तों यहाँ पे हम किराए पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पे हमें रेंट एग्रीमेंट अपलोड करना पड़ेगा। और दोस्तों अगर ये ज़मीन हमारे अपने नाम से है तो क्या करेंगे, हम स्वामित्व पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे उस ज़मीन से रिलेटेड जो भी एलपीसी या फिर रसीद या फिर दस्तावेज है वो हमने यहाँ पे अपलोड कर देनी है। क्योंकि दोस्तों हमारा जो ज़मीन है वो अभी तक पहचान नहीं किया गया है तो यहाँ पे हम नहीं पे क्लिक करेंगे और इसके बाद हम सेव पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद दोस्तों अगला टैब में हमें ले जाएगा जो कि हमारा है वित्त विवरण, यानी कि दोस्तों परियोजना लागत का विवरण, यानी कि दोस्तों जो प्रोजेक्ट हम खड़ा करने वाले हैं उसमें हमारा क्या लागत है वो लागत से रिलेटेड हमें यहाँ पे जानकारी भरनी होगी। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप देख पा रहे हैं बोला जा रहा है पूंजी या फिर निवेश का विवरण रुपये में डालें, यानी कि दोस्तों जो प्रोजेक्ट आप खड़ा करने वाले हैं उसमें टोटल अमाउंट कितना लगने वाला है वो आपका पूंजी यहाँ पे टाइप करना है कि कितने रुपये का इन्वेस्टमेंट हम अपने इस प्रोजेक्ट में करने वाले हैं। तो चलिए हम जैसे मान लीजिए हमारे प्रोजेक्ट में 9 लाख रुपये खर्चा होने वाला है तो क्या करेंगे हम 9 लाख यहाँ पे टाइप कर देंगे। या फिर अगर मान लीजिए आपके प्रोजेक्ट में 5 लाख का खर्चा है तो आप क्या करें यहाँ पे 5 लाख टाइप कर दें, तो हम यहाँ पे नॉर्मली 5 लाख टाइप कर देंगे। इसके बाद दोस्तों जो भी हमने यहाँ पे 5 लाख टाइप किया है उससे रिलेटेड आपको यहाँ पे इस तीनों बॉक्स में अमाउंट डालना पड़ेगा, जो कि दोस्तों हमारा ये तीनों जो ऑप्शन है ये तीनों ऑप्शन मिला के हमारा यहाँ पे 5 लाख अमाउंट टोटल पूर्णी चाहिए। तो जैसे मान लीजिए दोस्तों हमारा जो प्लांट और मशीनरी है ये हमारा इस 5 लाख अमाउंट में से लगभग 2.5 लाख या फिर 3 लाख का हमारा ये मशीनरी उपकरण होने वाला है। तो क्या करेंगे, हम यहाँ पे 3 लाख टाइप कर देंगे। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे बोला जा रहा है अन्य अंचल संपत्ति, यानी कि दोस्तों किसी अन्य संपत्ति में भी इसे खर्चा करने वाले हैं तो वहाँ पे आपको टाइप कर देना है कि आप अनदर संपत्ति में कितना रुपया इन्वेस्ट करेंगे, वो अमाउंट आपको यहाँ पे टाइप कर देनी है इस 5 लाख रुपये में से। तो दोस्तों हमें अन्य संपत्ति में लगभग 1 लाख का खर्चा हो जाएगा, तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, 1 लाख टाइप कर देंगे। इसके बाद दोस्तों बोला जा रहा है यहाँ पे कार्यशील पूंजी, यानी कि दोस्तों आपका जो वर्किंग कैपिटल है वो कितना आपका रहने वाला है। तो दोस्तों हमारा यहाँ पे 3 लाख और 1 लाख यानी कि 4 लाख हो चुका है। अब दोस्तों हमारे पास 1 ही लाख बचा है, यानी कि इस 5 लाख में से, तो हम क्या करेंगे, नॉर्मली यहाँ पे 1 लाख टाइप कर देंगे। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख पा रहे हैं बोला जा रहा है पूंजी या फिर निवेश की कुल राशि टोटल हमारा 5 लाख है, यानी कि दोस्तों हमारा बराबर हो चुका है। अब हम इसे क्या करेंगे, सेव कर देंगे। तो दोस्तों फिर से हमें अगला पेज पे रिडायरेक्ट कर देगा। यहाँ पे अब हमें बैंक से रिलेटेड विवरण पूछा जा रहा है। तो दोस्तों यहाँ पे हमें बैंक से संबंधित जो भी जानकारी है वो फिलअप करनी होगी। तो दोस्तों यहाँ पे बोला जा रहा है बैंक का नाम टाइप करें, यानी कि दोस्तों आपका जो भी बैंक है उसका नाम यहाँ पे आपको टाइप कर देना है। और साथ ही दोस्तों यहाँ पे आप देख पा रहे हैं खाता का जो प्रकार है इसमें सिर्फ करंट अकाउंट ही है, यानी कि दोस्तों अगर हम इस पे क्लिक करते हैं तो दोस्तों यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे सिर्फ और सिर्फ करंट अकाउंट ही यहाँ पे मांगा जा रहा है। और दोस्तों यहाँ पे जो करंट अकाउंट आपका खोजा जा रहा है वो आपका करंट अकाउंट करंट का ही होना चाहिए। जैसे मान लीजिए दोस्तों आपका मई के बाद का आपका करंट अकाउंट होना चाहिए। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे आपको अपना बैंक का नाम टाइप कर देना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप देख पा रहे हैं शाखा का नाम, यहाँ पे दोस्तों आपके बैंक का जो शाखा है उसका नाम यहाँ पे आपको टाइप कर देना है। इसके बाद दोस्तों बोला जा रहा है बैंक के जो शाखा है उसका नाम यहाँ पे टाइप करें। तो दोस्तों आपका जो भी करंट अकाउंट जहाँ भी यानी कि जिस भी बैंक का है उस बैंक का जो शाखा है उस शाखा का नाम यहाँ पे आपको टाइप कर देना है, जो कि ये बैंक कहाँ पे उपस्थित है। इसके बाद दोस्तों यहाँ से खाता का प्रकार में आपको करंट ही रहने देना है, यानी कि दोस्तों यहाँ पे ऑलरेडी करंट सेलेक्ट ही रहेगा। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे बोला जा रहा है खाता खोलने की तिथि यहाँ पे टाइप करें। तो दोस्तों जिस भी डेट में आपका खाता खुला होगा यानी कि करंट अकाउंट, वो डेट को आपको यहाँ पे टाइप कर देनी है इस कैलेंडर वाले ऑप्शन पे क्लिक करके। इसके बाद दोस्तों जो भी आपका करंट अकाउंट है उसका जो आईएफएससी कोड है वो कोड आपको यहाँ पे टाइप कर देना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे खाता संख्या पूछा जा रहा है, तो यहाँ पे आपको अपने बैंक से रिलेटेड खाता संख्या यहाँ पे टाइप कर देनी है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे बोला जा रहा है केवल ट्रांजेक्शन आईडी यहाँ पे डालें। तो दोस्तों यहाँ पे एक नोट में आप देख पा रहे हैं नमूना चेक करें, यानी कि सैंपल दिया गया है चेकबुक का, इस पे आपने क्लिक कर लेना है। तो दोस्तों हमारा जो भी चेकबुक है उसका कुछ सैंपल इस प्रकार से दिखेगा आपको। और यहाँ पे आप देख पा रहे हैं एक ट्रांजैक्शन आईडी दिया गया है, ये हमारा लास्ट का जो 2 डिजिट होता है यही हमारा ट्रांजैक्शन आईडी होता है। तो ये दोस्तों आईडी हमें यहाँ पे टाइप कर देनी है जो भी हमारा चेकबुक का होगा यहाँ पे। तो जैसे यहाँ पे मान लीजिए 29 है तो यहाँ पे हम क्या करेंगे 29 टाइप कर देंगे। इसके बाद हम सेव करेंगे। तो चलिए दोस्तों इसे हम जल्दी जल्दी फिल कर लेते हैं, इसके बाद सेव करेंगे। अब दोस्तों यहाँ से हम सेव वाले बटन पे क्लिक कर देंगे। तो दोस्तों हमें अगला पेज पे रिडायरेक्ट कर देगा जो कि हमारा लास्ट स्टेप है। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं दस्तावेज अपलोड वाला जो हमारा है ऑप्शन, ये डैशबोर्ड हमारा लास्ट स्टेप है। अब दोस्तों यहाँ पे आप देख पा रहे हैं दस्तावेज अपलोड से रिलेटेड हमें कुछ दस्तावेज अपलोड करना पड़ेगा। और यहाँ पे आप देख पा रहे हैं बोला जा रहा है दस्तावेज के नाम, यानी कि दोस्तों यहाँ पे दस्तावेज का नाम दिया गया है और साथ ही जो दस्तावेज हम अपलोड करेंगे वो अपलोड हम इस डैशबोर्ड में करेंगे इस लाइन में। इसके बाद दोस्तों जो हम अपलोड कर देंगे वो फाइनली हमारा यहाँ पे शो करेगा। तो दोस्तों सबसे पहला जो हमारा डॉक्यूमेंट रिक्वायरमेंट है यहाँ पे, यानी कि जो हमारा अपलोड करना है वो है जाति प्रमाण पत्र महिलाओं के लिए वैकल्पिक है। तो दोस्तों यहाँ पे आप अपना जाति प्रमाण पत्र अपलोड कर दें इस पे क्लिक करके। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे स्क्रॉल करेंगे तो नीचे की तरफ आप देख पा रहे हैं बोला जा रहा है मैट्रिक या फिर दसवीं पास का प्रमाण पत्र, जन्म तिथि से संबंधित प्रमाण पत्र आपको यहाँ पे अपलोड करनी है। तो दोस्तों दसवीं क्लास में आपका जो डेट ऑफ बर्थ है वो मार्कशीट में ऑलरेडी रहता है, तो वो मार्कशीट आपको यहाँ पे अपलोड कर देनी है। इसके बाद दोस्तों इसे हम स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं बोला गया है इंटरमीडिएट या फिर समकक्ष से रिलेटेड यहाँ पे डॉक्यूमेंट अपलोड करें। तो दोस्तों इंटरमीडिएट का जो भी हमारा मार्कशीट है वो मार्कशीट हम यहाँ पे अपलोड कर देंगे। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे बोला जा रहा है उच्चतम शैक्षणिक योग्यता का प्रमाण पत्र यहाँ पे अपलोड करें। अगर दोस्तों आपके पास ग्रेजुएशन या फिर पीजी वगैरह का सर्टिफिकेट है तो आप क्या करें, नॉर्मली इस पर क्लिक करके वो सर्टिफिकेट अपलोड कर दें। इसके बाद दोस्तों आपसे पूछा जा रहा है आप अपना आवासीय अपलोड करें। तो दोस्तों यहाँ पे आपको अपना आवासीय यानी कि रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट यहाँ पे अपलोड कर देनी है। इसके बाद दोस्तों बोला जा रहा है संस्था या फिर इकाई का प्रमाण पत्र अपलोड करें, यानी कि दोस्तों आपका जो संस्था है यानी कि जो भी प्रोजेक्ट आप खड़ा करने वाले हैं उस प्रोजेक्ट का अगर कोई सर्टिफिकेट है तो आप यहाँ पे क्या करें, अपलोड कर दें। इसके बाद दोस्तों नीचे की तरफ आएंगे तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं बोला जा रहा है संस्था या फिर इकाई निजी पैन कार्ड, यानी कि दोस्तों अगर आपके कंपनी से रजिस्टर्ड कोई डॉक्यूमेंट है, यानी कि जैसे मान लीजिए पैन कार्ड, तो वो पैन कार्ड आपको यहाँ पे अपलोड कर देनी है। या फिर अगर आप खुद का पैन कार्ड अपलोड करना चाहते हैं तो वो भी आप यहाँ पे कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे बोला जा रहा है जमीन संबंधित रसीद या फिर पट्टे से संबंधित दस्तावेज या फिर किराया नामा यदि उपलब्ध हो तो, यानी कि दोस्तों अगर उस जमीन से रिलेटेड कोई भी दस्तावेज है तो यहाँ पे डाले, अन्यथा इसे हम खाली भी छोड़ सकते हैं। यानी कि दोस्तों यहाँ पे स्टार का मार्क नहीं लगा हुआ है, जैसे यहाँ पे आप देख पा रहे हैं एक स्टार का मार्क लगा हुआ है, तो यहाँ पे दोस्तों आपको कोई ना कोई एक डॉक्यूमेंट अपलोड करनी ही पड़ेगी। यहाँ पे दोस्तों स्टार का मार्क नहीं है तो इसे हम खाली भी छोड़ सकते हैं। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे बोला जा रहा है कौशल प्रशिक्षण का प्रमाण पत्र यदि उपलब्ध है, यानी कि दोस्तों इसमें भी स्टार का मार्क्स नहीं है तो इसे भी हम खाली छोड़ देंगे। अगर है आपके पास तो यहाँ पे नॉर्मली अपलोड कर दें। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे बोला जा रहा है रद्द चेक, यानी कि दोस्तों जो आपका करंट अकाउंट है उस करंट का कैंसिल्ड आपको यहाँ पे अपलोड करनी है। तो दोस्तों आपका जो भी करंट अकाउंट का चेकबुक है उसे आपने क्या करना है, कैंसिल करके और यहाँ पे आपको अपलोड कर देनी है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे बोला जा रहा है प्रोफाइल फोटो, यानी कि दोस्तों यहाँ पे एप्लीकेंट का फोटो अपलोड होगा। मतलब जो भी व्यक्ति यहाँ पे अप्लाई कर रहे हैं वो खुद का यहाँ पे फ़ोटो अपलोड करेंगे। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे एप्लीकेंट का हस्ताक्षर बोला जा रहा है, तो यहाँ पे आप खुद का यहाँ पे अपना हस्ताक्षर अपलोड करें। इसके बाद दोस्तों बोला जा रहा है बैंक का स्टेटमेंट जिसमें अकाउंट खुलने की तिथि का साक्ष्य हो, यानी कि दोस्तों जब आपने अकाउंट खुलवाया था उसी समय से आपका स्टार्टिंग होगा और अभी तक का आपका जो भी स्टेटमेंट है, यानी कि जो भी ट्रांजैक्शन आप अपने अकाउंट में किए हैं वो स्टेटमेंट आपको यहाँ पे अपलोड कर देनी है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप देख पा रहे हैं बोला जा रहा है सबमिट करने से पहले फॉर्म डेटा की जांच करें, यानी कि दोस्तों ये हमारा फाइनल सबमिट है। तो दोस्तों यहाँ पे आप बिल्कुल सावधानी से एक बार इस फॉर्म को चेक कर लें कि आपका कोई गलत तो नहीं है। यानी कि दोस्तों जैसे आप व्यक्तिगत जानकारी को देखना चाहते हैं तो इस पे आप नॉर्मली क्लिक करें और यहाँ पे आप अपने अकॉर्डिंग डाटा को टैली कर लें। अगर कोई गलत है तो यहाँ पे चेंजेस आप कर पाएंगे। इसके बाद दोस्तों जैसे मान लीजिए हमें संगठन का विवरण में कुछ चेंजेस करना है तो इस पर हम क्लिक करेंगे और संगठन से रिलेटेड यहाँ पे डाटा को चेंज करेंगे। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे लास्ट स्टेप में हमें दस्तावेज अपलोड वाले बटन पे क्लिक करना है और यहाँ पे जो भी दस्तावेज आपसे पूछा गया है सब दस्तावेज को अपलोड करने के बाद यहाँ पे फाइनली हम सबमिट कर पाएंगे। चूँकि दोस्तों ये हमारा ट्रायल था इसलिए हम इसे फाइनल सबमिट नहीं करेंगे। और दोस्तों जब आप इसे फाइनल सबमिट करेंगे तो आपके पास एक रिसीविंग निकल के आएगा, उसे आपने प्रिंट करके रख लेनी है। और साथ ही दोस्तों यहाँ पे आप देख पा रहे हैं एक रजिस्ट्रेशन नंबर दिया गया है, इसे आपने जरूर कॉपी करके रख लेनी है। इसी नंबर से आप अपना स्टेटस चेक कर पाएंगे। और साथ ही दोस्तों अगले वीडियो में हम जानेंगे कि इसका अगला प्रोसेस क्या है, यानी कि दोस्तों इसका जो सैंक्शन होगा, यानी कि इस फॉर्म का जो सैंक्शन होगा, यानी कि स्वीकृति होगा, वो किस प्रकार से हुआ, वो सब बातें दोस्तों अगले वीडियो में हम जानेंगे। तब तक के लिए इतना ही। तो दोस्तों अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो हमारे इस यूट्यूब चैनल online suvidha को सब्सक्राइब कर लें, ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो डालूँ तो सबसे पहले आप देख पाएँ।